टू डिजिट नंबर दोस्तों टेन से लेकर 99 के जो नंबर होते हैं उसमें से दो नंबर को मल्टीप्लाई करने की आसान सी ट्रिक आपको मैं बताने जा रहा हूँ इस वीडियो के माध्यम से। शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा, आपको ये ट्रिक बिल्कुल अच्छी तरह से समझ में आने वाली है। आइए मैं जानते हैं इस ट्रिक के बारे में, ये ट्रिक कैसे काम करती है। सबसे पहले हम दो नंबर लेते हैं, यानी ए बी, यानी दो, एक तो नंबर हमने ले लिया ए बी, ए बी यानी टू डिजिट नंबर है, यानी टेन से लेकर 99 के बीच में इकाई और दहाई का नंबर हमारे पास होना चाहिए। ये इकाई का नंबर हमारे पास बी है और दहाई का अंक है हमारे पास ए। वंस और टेंस हमने ऐसे ही दूसरा नंबर हमने सी डी नाम से ले लिया और ये भी एक नंबर है जिसमें वंस और टेंस इकाई और दहाई है। तो इसको मल्टीप्लाई करने के लॉजिक रूल्स बताते हैं। इसके तीन रूल्स हैं, तीन रूल्स आपस में हम बताते हैं, फिर उसके बाद हम समझाएंगे कि कैसे ये काम करती है। तो पहला रूल्स आपका देखिए, ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे जब हम पहले रूल्स में जाएंगे तो यहाँ पे वंस डिजिट को मल्टीप्लाई कर देंगे। वंस डिजिट जो होते हैं दोनों नंबर के, वो आपस में बी एंड डी को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे और रिजल्ट देखेंगे। रिजल्ट में दो चीज़ें हमारे पास आ सकती हैं, एक तो एक नंबर का यानी वंस डिजिट का नंबर आएगा और या फिर टू डिजिट नंबर आएगा टेन से लेकर नाइन्टी नाइन तक। तो इन दोनों में क्या सिचुएशन आएगी, पहला जो अगर वंस डिजिट है तो वैसे ही हम आंसर में लिख देंगे, लेकिन अगर टेन से है तो उसका जो फर्स्ट नंबर है यानी वंस डिजिट है वो हम आंसर में लिखेंगे और सेकंड डिजिट कैरी बन जाएगा। तो इसमें कैरी भी आ सकता है, तो यहाँ पे कैरी आएगा। अब यहाँ पे क्या करेंगे, कैरी, कैरी के साथ हमारा दूसरा नियम प्लस होगा। जो हमारी कैरी आ रखी है, कैरी के साथ दूसरा नियम कैसे प्लस होगा, देखिए ये क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे हम, वंस को टेंस से और टेंस को वन से दो नंबर के मल्टीप्लाई करेंगे। जैसे ए को मल्टीप्लाई करेंगे डी से और प्लस बी को मल्टीप्लाई करेंगे सी से। तो जब ये मल्टीप्लाई करेंगे और जो नंबर आएंगे वो कैरी के साथ जुड़ेंगे, कैरी के, कैरी के साथ जुड़ेंगे मल्टीप्लाई करने के बाद, और जो नंबर आएगा वह क्या आएगा ये देखने वाली है। वो भी वन डिजिट या टू डिजिट में आ सकता है। वन डिजिट में आएगा तो आंसर वैसे लिखे जाएगा, टू डिजिट का नंबर आएगा तो उसमें क्या करेंगे दोस्तों, उसमें भी हम वंस यानी इकाई का अंक जो है लिख लेंगे और दहाई का अंक कैरी में ले आएंगे, वो क्या हो जाएगा, कैरी हो जाएगा हमारा। तो यहाँ पे भी अगर कैरी आया तो थर्ड रूल बनाने के लिए कैरी के साथ हम थर्ड रूल प्लस कर देंगे। अब थर्ड रूल कैसे होता है, थर्ड रूल यानी दहाई का अंक यानी टेंस डिजिट को, दोनों टेंस डिजिट को आपस में मल्टीप्लाई कर देंगे। तो ए इंटू सी आपस में मल्टीप्लाई होगा, जो भी आपका कैरी के साथ जुड़ के आंसर आएगा वो हम आंसर में लिख देंगे।
ये आपका नियम रूल्स है। अब अब मैं बताता हूँ आपको कि ये इधर पे मैं कुछ क्वेश्चंस दे रहा हूँ, क्वेश्चन दिए हैं फॉर एग्जांपल, वो क्वेश्चंस किस तरह से काम करते हैं और कैसे ये लॉजिक उसमें काम करता है। तो पहला 11 इंटू इलेवन है, तो 11 इंटू इलेवन को हम मल्टीप्लाई करेंगे। देखिए कैसे करते हैं। सबसे पहले फर्स्ट डिजिट लेंगे, यानी वन इंटू वन करेंगे तो वन आएगा। ये सिंगल डिजिट आ रहा है, डबल डिजिट नहीं आ रहा है। अगर इसको जीरो ले लेंगे तो ये डबल डिजिट में आ गया, तो ये डबल डिजिट यानी कैरी जीरो है, जीरो कुछ भी नहीं है, तो इसका मतलब वन है। वन हम यहाँ पे आंसर में लिख लेंगे और वन आंसर में लिखने के बाद हमारे पास कैरी कुछ नहीं बचता है, जीरो बचता है। अब हमारे पास दूसरा रूल आ गया, कैरी के बिना हमारे पास दूसरा रूल आ गया A into B cross multiply वाला, ए इंटू बी और B into C. Cross multiplication करेंगे तो वन का वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन का वन से मल्टीप्लाई करके प्लस वन का वन से, यानी बी इस तरह से मल्टीप्लाई करेंगे क्रॉस मल्टीप्लाई, और उसको जोड़ देंगे तो यहाँ पे वन प्लस वन होगा और यहाँ पे टू आएगा। यहाँ पे भी सिंगल डिजिट ही आ रहा है। अब सिंगल डिजिट आ रहा है तो वो वही आंसर, अगर इसको डबल डिजिट करेंगे तो जीरो पहले लिखना पड़ेगा, इस कैरी कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे टू हम यहाँ पे लिख देंगे और कैरी अभी हमारे पास कुछ नहीं है। कैरी के बिना फिर हमारे पास कैरी के बिना हम तीसरा रूल्स निकालेंगे। तीसरा रूल्स है हमारे पास दहाई का अंक, यानी टेंस, टेंस को मल्टीप्लाई करना, ए एंड सी को मल्टीप्लाई करेंगे और ए एंड सी को मल्टीप्लाई करने का यानी one into one is equal to one, फिर हमारे पास वन आएगा और ये one twenty one answer, eleven into eleven one twenty one answer आएगा। दोस्तों ये मैं समझा रहा हूँ इसलिए आपको देर लग रही है। अब अगर आप खुद प्रैक्टिस करेंगे, अगर आप लगातार प्रैक्टिस करेंगे, लगातार का मतलब यह है कि एक दिन में पाँच छः दस तक आप कर सकते हैं, लेकिन <clears throat> एक दिन में आप बीस पच्चीस कर लिए, पचास कर लिए और उसके बाद छोड़ दिया तो ये ट्रिक आपके काम नहीं आएगी, क्योंकि ये ट्रिक आपके लॉजिक में आएगी ही नहीं, बाद में आप भूल जाएंगे। फिलहाल आपको ज़्यादा से ज़्यादा इसकी प्रैक्टिस करनी है और पर डे कम से कम पाँच से दस ऐसे नंबर लेकर, यानी दस से लेकर नाइन्टी नाइन के नंबर लेकर आपस में मल्टीप्लाई करने हैं और उसके बाद उनका रिजल्ट देखना है, चेक करना है कि गलती तो नहीं हो रही। ये रूल्स आप आसाम से आसानी से सीख जाएंगे और एक समय ऐसा आएगा आपको ये सब करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये सब लॉजिक आपके माइंड में स्टोर हो जाएंगे, दिमाग में स्टोर हो जाएंगे और आप कैलकुलेटर की तरह ये दो नंबर आपस में मल्टीप्लाई करेंगे, यानी टू डिजिट नंबर आपस में मल्टीप्लाई कैलकुलेटर की तरह आप कर पाएंगे। तो इसके लिए मैं ये ट्रिक आपको बता रहा हूँ। अब दूसरा रूल्स यानी दूसरा नियम, ये तो मैंने आपको ट्रिक के अकॉर्डिंग बताया। अब बिना देखे हुए हम इसको कैसे करेंगे। सबसे पहले हमने क्या किया, फाइव और फोर को मल्टीप्लाई कर दिया, ट्वेंटी आया, ट्वेंटी का जीरो हुआ।
ट्वेंटी का जीरो हुआ, टू कैरी, माइंड में टू कैरी रख लिया। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करते हुए टू को भी जोड़ेंगे, ऐसे ही फाइव टू या टेन, टेन प्लस टू ट्वेल्व हुआ, और ऐसे ही फोर थ्री या ट्वेल्व, ट्वेल्व और ट्वेल्व ट्वेंटी फोर हुआ। ट्वेंटी फोर का हम यहाँ पे फोर ले लेंगे और टू कैरी हमारे पास दिमाग में रहेगा, यानी एक कैरी आ गया। कैरी लेने के बाद हमारे पास अब हम मल्टीप्लाई करेंगे थ्री और टू को, यानी सेकंड डिजिट को, यानी दहाई के अंक को। तो तीन और दो को गुणा करेंगे, तीन दूना छः होता है, और छः के साथ दो प्लस होगा तो यहाँ आठ आ जाएगा। तो ये आठ सौ क्या आ जाएगा, चालीस आ गया, यानी एट हंड्रेड फोर्टी आ गया। तो ये एट हंड्रेड फोर्टी इसका आंसर है। आप कैलकुलेटर में भी कर सकते हैं, आराम से देख सकते हैं कि ये आंसर सही आ रहा है कि गलत आ रहा है। तो इस तरह से आप करेंगे। अब मैं आपको तीसरे नंबर का मल्टीप्लाई बता रहा हूँ। देखिए फोर्टी नाइन का फिफ्टी सिक्स से मल्टीप्लाई होगा, कैसे होगा। सबसे पहले सिंगल डिजिट यानी नाइन इंटू सिक्स कर दिया। नाइन इंटू सिक्स हमने किया, नाइन इंटू सिक्स फिफ्टी फोर होता है, फिफ्टी फोर आपका आंसर में आ गया। फिफ्टी फोर का सिंगल डिजिट यानी फोर हमने यहाँ पे ले लिया और सेकंड डिजिट जो हो गया वह कैरी में आ गया, तो कैरी यहाँ पे हमने लिख लिया। अब हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करते जाएंगे और इसमें प्लस करते जाएंगे। सिक्स का फोर से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर होता है और ट्वेंटी फोर हमने यहाँ पे लिख लिया और ट्वेंटी फोर प्लस हो गया फाइव में। ऐसे ही दूसरा क्रॉस मल्टीप्लाई नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, अब फोर्टी फाइव हमने यहाँ पे लिख लिया और सबको हमने प्लस कर दिया। सबको हम प्लस करेंगे तो सेवेंटी फोर, प्लस करने पे हमारे पास सेवेंटी फोर आ गया, ये पूरा प्लस हो गया। अब प्लस करने के बाद सेवेंटी फर्स्ट डिजिट हम यहाँ पे ले लेंगे फोर के रूप में और सेकंड डिजिट फिर से हमारे पास कैरी के रूप में हमने ले लिया। अब यहाँ पे फाइव और फोर को मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव फोर जा कितना आया, ट्वेंटी आया, तो ट्वेंटी हमने ये ले लिया और ट्वेंटी लेने के बाद ये दोस्तों ध्यान दीजिए, ट्वेंटी लेने के बाद दोनों को प्लस कर देंगे, ट्वेंटी सेवन आया, तो ट्वेंटी सेवन हम यहाँ पे लिख लेंगे। तो यहाँ पे ये आंसर आपका, ये आंसर आपका two thousand seven hundred forty four आ गया। आप कैलकुलेटर में भी कर सकते हैं, बिल्कुल सेम आएगा। इसको आप माइंड में रख सकते हैं। इतना जो पोर्शन है ये पोर्शन आप अपने माइंड में रख सकते हैं, आप अपने दिमाग में रख सकते हैं प्रैक्टिस के थ्रू। विदाउट प्रैक्टिस ये रूल्स काम नहीं आएगा। प्रैक्टिस कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस कीजिए। दिन में चार पाँच छः सात आठ नौ दस कितने भी क्वेश्चन आए वो आप दस तक कर सकते हैं, लेकिन पर डे कीजिए जब तक ये आता नहीं है। कम से कम दस या पंद्रह दिन या एक महीने तक आप इसको प्रैक्टिस में लाएंगे तो आपको ये रूल अच्छी तरह से आ जाएगा, गारंटेड है। लेकिन जब तक प्रैक्टिस नहीं करेंगे तब तक ये नहीं आ पाएगा। अब जल्दी से दोस्तों एक और लास्ट लॉजिक बचा हुआ है, एटी टू और नाइन्टी सिक्स का मल्टीप्लाई। 82 टू डिजिट नंबर है और 96 भी टू डिजिट नंबर है। ये आपस में मल्टीप्लाई कैसे होंगे, सिंगल डिजिट ले लेते हैं, सिक्स और टू को मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स टू या ट्वेल्व, ट्वेल्व का टू आ गया और हमारे पास वन कैरी माइंड में आ गया। ध्यान दीजिए, माइंड में रख लीजिए। और उसके बाद हम वन अब जोड़ते रहेंगे। सबसे पहले सिक्स और एट को मल्टीप्लाई किया तो फोर्टी एट आया, फोर्टी और फोर्टी एट में वन प्लस किया तो यहाँ पे आएगा आपका फोर्टी नाइन। तो कैरी के साथ हमारे पास फोर्टी नाइन आ गया। अब हम दूसरा डिजिट नाइन टू जा एटीन, एटीन और जोड़ देंगे हम फोर्टी नाइन में। फोर्टी नाइन में एटीन जोड़ने पे हमारे पास सिक्सटी सेवन आता है, तो सिक्सटी सेवन का यहाँ पे हमारे पास सेवन आ गया। अब सेवन आने के बाद हमारे पास बचता है सिक्सटी सेवन का सिक्स कैरी बच जाता है, और सिक्स कैरी बचता है तो हम कैसे करेंगे इसको मल्टीप्लाई। एट नाइन या कितना होता है सेवेंटी टू, सेवेंटी टू और सिक्स प्लस करेंगे तो यहाँ पे आएगा सेवेंटी एट। तो यहाँ पे seven thousand eight hundred seventy two answer आपके सामने आ गया। और ये हमने बिल्कुल लॉजिकली माइंडेड कर रखा है। तो आप ध्यान दीजिए, प्रैक्टिस पे बहुत ध्यान है, प्रैक्टिस कीजिए इस क्वेश्चन को और आप सीख लीजिए इस ट्रिक को, आपके जीवन में काम आएगी। स्टूडेंट जो है, स्टूडेंट अभी से सीख लें, आने वाले जीवन में काम आएगी। अगर आपको ये ट्रिक आती है तो आप अपने दोस्तों को भी बार-बार बताइए उसको, और ये मल्टीप्लाई बहुत ही आसान तरीके से सीखिए। इसी प्रकार के आसान ट्रिक्स सीखने के लिए इस वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और इसमें अगर आपके कोई क्वेरीज हैं तो कमेंट कर दीजिए। अपने दोस्तों, अपने मित्रों को ये वीडियो भेजने के लिए शेयर ज़रूर करें भाई।